50 प्लस 10 मिलियन एड ऑन्स या 20 मिलियन एड ऑन्स, ये कीमत है Raphinha की। 70 टू 70 मिलियन तक जाती है Raphinha की कीमत। Never ever in my wildest dreams भाई, तुम बताओ, तुमने सोचा था बार्सिलोना को सीजन स्टार्टिंग में कि ऐसे साइनिंग कर रहे हैं, एक प्लेयर पर 60 मिलियन खर्चा कर रहे हैं। भाई हम एक प्लेयर पर 30 मिलियन भी खर्चा करने से पहले सोच रहे थे, सोच रहे थे, कर भी नहीं रहे थे, पेट्रोल भरने तक के पैसे नहीं है। तो तुम ये समझो कि कितनी बड़ी साइनिंग हो सकती है, a marquee signing for me in terms of play style. ये तो मैं ये इसकी बात करेंगे, ये फी भी जाने दो, 72 मिलियन 60 मिलियन कोई कह रहा है, इसकी बातें हम बाद में करेंगे। But the thing is very much important कि Raphinha is agreed to join Barcelona. मतलब उसका ड्रीम था बार्सिलोना के लिए खेलने के लिए बचपन से, अब जब से छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था, तब से उसका इरादा था कि वो बार्सिलोना के लिए खेले, for not any other team. Chelsea की बात जाने, चेल्सी की बात भी करेंगे इसमें, but the thing is Barcelona का pull power is something else, you knew, क्योंकि जब चेल्सी ऑफर कर रही थी अपना कॉन्ट्रैक्ट, क्या नहीं दे रही थी Raphinha को, 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट, ज्यादा पैसे, एजेंट को ज्यादा पैसे, बट क्या किया Raphinha ने, उसने बोला रुक भाई डेको, बार्सिलोना की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देखना, अगर वो जा रहा है मेरे लिए तो मैं जाऊंगा उनके लिए, सिंपल। ये वाला सीन है अक्षय कुमार वाला, उसमें कुछ डाउट नहीं है। बट अगर प्ले स्टाइल की बात करें, Raphinha कैसे सूट करता है हम पर और क्यों Raphinha very much important था बार्सिलोना के लिए इन this phase, ये हम जानेंगे। अब भाई हम सबको पता है बार्सिलोना की राइट विंग स्टेबल हो चुकी थी at the end of the season, जब जब ही जावी आया, आ, मतलब इसकी इसकी बात चल रही थी, what Ousmane Dembele was fit again and he was ruling the right hand side, वापस असिस्ट दे रहा है, टॉप असिस्ट प्रोवाइडर भी बन गया बंदा in half of the season. But the thing was injury records, we all know Dembele का इंजरी का रिकॉर्ड क्या है भाई, 3 महीने खेलेगा, 7 महीने बेड में, 7 महीने खेलेगा, 1 साल बेड में। सो ऐसे ये सब दुविधा को निकालने के लिए, तिगड़म लगाने के लिए we needed a right winger और moreover a number 10 type right winger, ठीक है, जो वो मेसी वाला थोड़ा बहुत रोल निभा सके, मतलब जो वो स्पेसेस में ऑपरेट करे, वो लाइंस को ब्रेक करे वापस, जब टीम एक creative outlet, for a simple word, एक क्रिएटिव आउटलेट, ठीक है, वो Raphinha में दिखा। क्योंकि Raphinha अगर एक एक स्टैट की बात करें तो 2020 और 21 के सीजन के बाद से प्रीमियर लीग में सिर्फ 2 ही प्लेयर्स ऐसे हैं जिन्होंने 100 से ज्यादा शॉट्स लिए हो, चांसेस क्रिएट किए और की बैटल्स जीते हो, and they are Sadio Mane और एक Raphinha. और अगर जावी के इस सिस्टम की बात की जाए, या वो 3-5-2 हो या वो 4-3-3 हो, जहां पर प्रोग्रेसिव पासेस बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, जावी ने एक बात जरूर इंप्लीमेंट की है बार्सिलोना में पिछले बार से, मतलब जब रोनाल्ड कोमन था उसके बाद से, जब से जावी आया है, प्रोग्रेसिव पासेस निकालो। हम पीछे बहुत खेलते थे रोनाल्ड कोमन के टाइम पर, अगर कोई आगे ऑप्शन नहीं दिखा, go backward, go backward, go backward. अब वैसा नहीं है, जावी हैज इंप्लीमेंटेड एक ऐसा सिस्टम जो एक प्लेयर को आगे देखने पर मजबूर करेगा। मतलब you see Pedri जब भी वो देखता है, सीज अप फ्रंट, मतलब ज्यादा ही कुछ ऑप्शंस नहीं रहे तो बैक पास करना बनता भी है। बट जब भी हमारे प्लेयर के पास एक फ्रैंकी डियोंग, हमने फ्रैंकी डियोंग के एंडिंग में कुछ ऐसे फ्लैशेस देखे थे जहां पर वो बंदा भाई पीछे भाई खेल रहा ही नहीं है, आगे जाकर गोल मार रहा है। So that was the creative outlet thing जो हमें चाहिए थी, प्रोग्रेसिव पासेस जिसकी मैं बात कर रहा था, प्रोग्रेसिव आउटलेट। तो Raphinha उसमें वन पे रैंक करता है, फर्स्ट पर विद 169 प्रोग्रेसिव पासेस और की पासेस जिससे शायद से असिस्ट हो जाते हैं, गोल हो जाता है, उसमें 65 मतलब पासेस है, उसके सेकंड रैंक करता है उस पर। तो इसमें तुम समझ जाते हो जब तुम्हारे पास एक ऐसा बंदा हो जो तुम्हें एक ऐसे प्रोग्रेसिव पासेस निकाल कर दे, मतलब ऐसा अच्छा क्रिएटिव उसके पास ऑप्शन हो, तो तुम तुम्हारे पास एक ऐसा ऑप्शन बन जाता है तुम उसे कहां पर भी यूज कर सकते हो। बेसिकली Raphinha तुम्हें अपफ्रंट सेंटर फॉरवर्ड या सेंटर फॉरवर्ड तो नहीं, मतलब वो सेंटर फॉरवर्ड के पीछे वाला रोल, जो भी वो ओबामेयांग के पीछे वाला रोल, लेवेंडोस्की के पीछे वाला नंबर टेन टाइप वाला तुम्हें दिखेगा। बट व्हाट इफ डेम्बेले को हम लेफ्ट पर खिलाया और Raphinha को राइट पर, क्योंकि हम डेम्बेले को जो जानते हैं, डेम्बेले वो वाला विंगर है जो वाइड स्टे करना जिसे जावी ने किया था, प्रेफरेंस दिया था कि एंडिंग एंडिंग में पता चल गया था कि सब हमारे विंगर्स वाइड स्टे करेंगे, बट एक ऐसा प्लेयर जो अंदर आके ड्रिफ्ट इन कर कर वो बॉल निकाले या क्रिएटिव आउटलेट कर पाए, वो हमारे पास पर्टिकुलरली उस मोमेंट में या इस मोमेंट ऑफ द सीजन में नहीं था, जो हमें Raphinha के रूप में मिल गया भाई। और उसकी ऑफ बॉल मूवमेंट हम सबको पता है भाई। लीड्स के लास्ट मैच में जब वो बंदा मतलब लीड्स रेलीगेशन के कगार पर थी, अगर वो मैच हार जाते तो क्या ही बात होती, मतलब तीस मिनट में मिल जाता, but fortunately they won, unfortunately fortunately they won. उसके अंदर Raphinha के ऑफ बॉल मूवमेंट्स देखना, उस बंदे के प्रीमियर लीग में 50 सक्सेसफुल टैकल्स है, 50 सक्सेसफुल टैकल्स बाय अ फॉरवर्ड और ये राइट विंगर जो भी कह लो तुम, तो वो डिफेंस में भी हाथ निभाता है। ऑफ बॉल वर्क रेट जो हमें चाहिए बार्सिलोना में अभी, जैसे कि तुम्हें फरहान टॉरेस दिखाता है या अंसु फाटी किस हद तक दिखाता है, वैसे कुछ ऑफ द बॉल मूवमेंट्स चाहिए जिससे कि प्लेयर्स मतलब सामने वाली टीम कंफ्यूज हो सके भाई। क्योंकि अगर हम डेम्बेले और Raphinha और आगे अगर ओबामियांग या लेवेंडोस्की जो भी हो, बट ये डेम्बेले और Raphinha की ये जो जोड़ी है, दे विल बी मोबाइल, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी होगी इनमें, ये राइट पर भी खेलेंगे लेफ्ट पर भी खेलेंगे, स्विच होते रहेंगे, जिससे कि अपोजिशन को भनक ही ना पड़े भाई प्लेयर है कहां पर। बट अभी अगर डेम्बेले की पोजीशन की बात करें तो डेम्बेले ने रिन्यू कर लिया 2024 तक जो भी हुआ, बट उसके बाद उसने रिन्यू कर लिया, हैप्पी फॉर हिम। वो कहां पर खेलेगा अब? Raphinha राइट विंग पर खेलना है, 70 मिलियन हम उसे बेंच पर थोड़ी ना बिठाने वाले, स्टार्ट ही कराने वाले हैं, तो खेलेगा कहां पर डेम्बेले? तो यहां पर आ जाता है कि वो लेफ्ट विंग पर, क्योंकि हमने इस सीजन भी देखा था Dembele playing at the left wing, मतलब मेजोरिटी नहीं बट थोड़े थोड़े सेक्शंस में लेफ्ट विंग पर खेल रहा था, या वो राइट विंग बैक वाला जो थ्री एट द बैक सिस्टम में जब जावी जा रहा था तब डेम्बेले राइट विंग बैक वाला रोल निभा रहा था, ऊपर नीचे करने वाला, तो शायद से वो मिल जाए डेम्बेले को। Now keeping this in mind, मतलब अब अगर डेम्बेले भी है Raphinha भी है, ये सबसे अच्छी बात रहती है हमारी डेप्थ के लिए, क्योंकि अप फ्रंट हमारे पास एक लेफ्ट विंग में बंदा है, एक ही है जो खेलता है, एंड इट इज अंशु स्मार्टी, जो इंजर्ड होते रहता है बार बार नी स्लाइड कर कर। But this time I think हमारे पास प्लेंटी ऑफ ऑप्शंस होंगे। अगर अंशु फाटी नहीं खेल रहा, फरहान टॉरेस खेल सकता है, इतने इफेक्टिव नहीं होता वो लेफ्ट विंग पर, डीपे at the left wing would be great. मैं डीपे का ऐसे देखना चाहूंगा, उसके ऊपर से एक अलग से वीडियो बनाऊंगा।
बट नेक्स्ट टाइम अगर हमारे में से कोई इंजर्ड हो जाता है तो हमारे पास ऑप्शंस अप फ्रंट बहुत सारे होंगे, जिससे कि हमें वापस वो स्कैरसिटी झेलनी नहीं पड़े प्लेयर्स की, जिस, जिसे एक टाइम हुआ था हमारे पास, वो प्लेयर्स चांसेस फिनिश नहीं कर पा रहे। तो अगर एक प्लेयर नहीं जा रहा, अच्छा नहीं खेला, दूसरे प्लेयर को हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे कर देंगे। मतलब होपफुली अगले सीजन से फाइव एट द बैक, मतलब फाइव एट द बैक बोल रहा हूँ भाई, ये फाइव सब्स्टिट्यूशन रूल भी हो जाएगा, ला लीगा में भी, प्रीमियर लीग में हो रहा तो शायद से ला लीगा में भी हो जाए, आ, तो क्या पता भाई, अगर हो रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो ये Raphinha की साइनिंग कैसे रेट करोगे तुम, मुझे ये बताओ इन द comment section, कैसी लगी तुम्हें Raphinha की साइनिंग बेसिकली। और मिलूंगा आपसे अगली ऐसी वीडियो में, रेट भी करना आठ से जो भी है एक से दस तक। Will meet in the next video, तब तक के लिए good bye, take care, peace out दोस्तों, जय हिंद।